Hello dear student and friends, मैं Ayub Khan in Sharda Sadan group of education और आज एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत। Dear student and friends, last class में हमने पढ़ा था some properties of definite integration. तो डेफिनेट इंटीग्रल्स की प्रॉपर्टीज थी, उनके बारे में हमने पढ़ा और कुछ डाउट्स और कुछ प्रॉब्लम्स भी हमने क्लियर की थी। आज देखिए एक्सरसाइज जो आपकी 7.11 है उसकी सॉल्यूशन करेंगे। एक्सरसाइज 7.11 एनसीईआरटी, इसका क्वेश्चन नंबर 20 देखिए। क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 20 के सॉल्यूशन में देखिए डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स, हमें गिवन है we have integration is equal to limit minus pi by 2 to plus pi by 2 x cube plus x cos x plus tan x to the power 5 plus 1 into dx। तो डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स देखिए, जैसे आपको मैंने एक प्रॉपर्टी बताई थी, प्रॉपर्टी नंबर जो आपकी P जो 8 थी वो P8 में क्या था हमारे पास, P7 सॉरी P7 में क्या था हमारे पास कि जब लिमिट दोनों की सेम हो बट नेगेटिव और पॉजिटिव लिमिट आपको गिवन हो तो आपके पास जो फंक्शन गिवन है उस फंक्शन में अपन x के प्लेस पे माइनस एक्स पुट करेंगे और फिर उसको अपन ओपन करेंगे तो वो फंक्शन जो है पॉजिटिव हो जाता है। तो उसमें कौन सी कंडीशन अप्लाई करेंगे और नेगेटिव फंक्शन आता है तो कौन सी कंडीशन आप अप्लाई करोगे। तो डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स देखिए आपके पास ये फंक्शन है। सबसे पहले मैं इन तीनों फंक्शंस को अलग अलग कर लेता हूं मैं। फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए डियर स्टूडेंट, Minus pi by two to pi by two इसका लिमिट है, x cube d x plus minus pi by two to plus pi by two है into x cos x d x plus limit minus pi by two to plus pi by two, tan x to the power five है, फिर ये minus pi by two to plus pi by two और one into d x means d x. तो देखिए चार टाइप के इंटीग्रेशन आ गए आपके पास। इनमें देखिए फर्स्ट, सेकंड और जो थर्ड इंटीग्रल इंटीग्रेशन है, इनमें आपको वो कंसेप्ट यूज करना है कौन सा, जो मैंने आपको बताया था पी सेवन में। तो आप यहां लिखोगे यूजिंग पी सेवन प्रॉपर्टी। सबसे पहले इस वाले में देखिए आपके पास गिवन है dear student x cube, x cube में आप इसके लिए minus x to the power three put करोगे तो माइनस एक्स क्यूब आएगा। क्लियर। इस वाले के लिए आप पुट करोगे तो क्या आएगा, minus x into cos minus x, solve करोगे तो माइनस एक्स कोस एक्स, ये भी नेगेटिव आ गया। और इस वाले फंक्शन के लिए आप tan minus x to the power five put करोगे तो ये भी हमारे पास क्या शो होगा, minus tan x to the power five, ये भी नेगेटिव आ गया। मीन्स आपने फंक्शन में x के प्लेस पे पुट किया नेगेटिव x, तो हमारे पास क्या आ गया, नेगेटिव फंक्शन आए। क्या है, नेगेटिव फंक्शन। और जिन फंक्शन में आपने x की जगह माइनस एक्स पुट किया, नेगेटिव फंक्शन आता है, तो उस कंप्लीट इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या होगी, जीरो। उस कंप्लीट इंटीग्रल्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। तो हमारे पास देखिए dear student and friends, first वाला इंटीग्रेशन जो इसका वैल्यू जीरो, सेकंड वाले का जीरो, फिर थर्ड वाले का जीरो प्लस इस वाले का इंटीग्रेशन अपन फाइंड कर लेंगे minus pi by two to plus pi by two इसका लिमिट है। तो इंटीग्रेशन इज इक्वल टू क्या आएगा डियर स्टूडेंट, इस वाले का एक्स लिमिट। हाँ डियर स्टूडेंट, आप इस वाले को कैसे शो करते देखिए भाई, इनको तो आपने जीरो शो कर दिया, लेकिन इसकी कंडीशन मैंने बताई थी आपको कि ये जो कंडीशंस है।
ये zero to pi by two होगी और इनटू में टू मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है भाई। नेगेटिव फंक्शन में आपने एक्स के प्लेस पे माइनस पुट किया, फंक्शन नेगेटिव आ गया फर्स्ट वाले में, सेकंड वाले में और थर्ड वाले इंटीग्रल में, तो इनकी वैल्यू तो हो गई जीरो। लेकिन हमारे पास देखिए डियर स्टूडेंट ये जो कंसेप्ट है इसमें आपके पास क्या आएगा, इसमें हमारे पास ये कंडीशन आएगी। कौन सी कंडीशन आएगी, ये कंडीशन आएगी। तो इस कंडीशन के अकॉर्डिंग देखिए आप फंक्शन जो आपको गिवन है उस फंक्शन में आप लिमिट का जो प्रॉपर्टीज है वो आपने अप्लाई किया, लिमिट वाला जो प्रॉपर्टीज है वो आपने यहां पर क्या किया, अप्लाई किया। तो डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स, आप ये जो लिमिट का प्रॉपर्टी था ये आपने अप्लाई किया, यहां पर अप्लाई करने से आपके पास क्या कंसेप्ट आएगा वो देखिए। अब उसका सॉल्यूशन हमारे पास क्या आएगा वो देखिए। तो देखिए dear student and friends, first of all भाई ये तो क्या अपने आप में इवन फंक्शन आए, ओड फंक्शन आ गए, ओड फंक्शन आएगा तो कंप्लीट इंटीग्रल्स की वैल्यू क्या आएगी, जीरो। और इसमें आप ये अपने आप में क्या है, ये ऑलरेडी जो कांस्टेंट फंक्शन है, तो अपन वन को डीएक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो डीएक्स आएगा, और डीएक्स का अब आप जब इनके लिए आप पी सेवन यूज कर रहे हो तो इसके लिए भी आप पी सेवन यूज करोगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या कंसेप्ट आएगा निकल के, two into zero to pi by two d x, तो इंटीग्रेशन क्या आएगा, two into x zero to pi by two. तो हमारे पास क्या कंसेप्ट आएगा dear student, two into limit apply करो pi by two minus zero, तो क्या आएगा two into pi by two, two से टू कैंसिल, क्या आ जाएगा वैल्यू पाई। ये सॉल्यूशन आएगा डियर स्टूडेंट इसका। तो आप लोगों को क्या करना है, जब भी इस टाइप की क्वेश्चन गिवन हो कि लिमिट आपको गिवन हो क्या नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों, तो क्या करोगे डियर स्टूडेंट, आप x के प्लस पे P4 वाला कंसेप्ट यूज करेंगे। x के प्लस पे नेगेटिव यूज करोगे तो आपके पास क्या आएगा, ओड फंक्शन आएगा, और ओड फंक्शन की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। अब यहां पर भी देखिए ये कंसेप्ट है, तो ये क्या होगा अपने आप में, ये चेंज होगा, तो आप इसको two into limit zero to pi by two और डीएक्स, डीएक्स का आप इंटीग्रेशन करोगे तो क्या आएगा, एक्स। लिमिट अप्लाई की, लिमिट अप्लाई करते आपने सोल्व किया तो इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, पाई। क्या आ गई, पाई। तो इसका सॉल्यूशन ये आएगा, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी आ रहा है। तो इस क्वेश्चन में आप क्या करोगे, ऑप्शन जो सी है वो आप सेलेक्ट कर दोगे। नोट कीजिए। नंबर 21 देखिए डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स।
क्वेश्चन नंबर 21 में इसमें आपको जो गिवन है, we have integration limit 0 to pi by 2 log 4 plus 3 sin x upon 4 plus 3 cos x, 4 plus 3 cos x। ये फंक्शन आपको गिवन है dear student and friends, clear है? तो यहां से देखिए डियर स्टूडेंट, आपके पास लिमिट स्टार्ट हो रहा है 0 टू पाई बाय 2, और मैंने कहा था जिन फंक्शन की लिमिट 0 टू पाई बाय 2 स्टार्ट होती है या 0 से स्टार्ट होती है तो आप वहां कौन सा कंसेप्ट यूज करोगे, P4 जो प्रॉपर्टी है वो यूज करोगे। क्या यूज करोगे? P4 जो प्रॉपर्टी है वो आप यहां यूज करेंगे। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसको तो आप इक्वेशन नंबर 1 शो कर देना dear student and friends. And अब इसमें क्या करोगे आप, यूजिंग P4, P4 property का यूज करोगे तो P4 property का आप यूज करोगे तो क्या आएगा, integration is equal to 0 to pi by 2 log 4 log 4 plus 3 sin pi by 2 minus x upon 4 plus 3 cos pi by 2 minus x, pi by 2 minus x और ये dx। तो डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स क्या आएगा, limit 0 to pi by 2 log 4 plus 3 cos x upon 4 plus 3 sin x, because sin 90 minus theta is equal to cos theta and cos 90 minus theta is equal to sin theta. अब डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स देखिए दिखने में सिमिलर आपको शो हो रहा है, सिमिलर शो हो रहा है तो आप क्या करोगे, 0 टू पाई बाय 2 log इसको आप ऐसा शो करें, क्या शो करें dear student and friends, कि भाई आपको जैसे मान लो इसको इंटरचेंज करना है तो क्या आएगा, ध्यान दीजिए, four plus three sine x upon four plus three cos x to the power minus one. इस वाले फंक्शन को मैं इंटरचेंज कर देता हूं, नोमिनेटर को डिनोमिनेटर में और डिनोमिनेटर को नोमिनेटर में। तो पावर क्या आएगी, नेगेटिव। नेगेटिव पावर लॉग में होती है तो लॉग का m to the power n वाला रूल आप अप्लाई करोगे तो ये आएगा minus zero to pi by two log four plus three sine x upon four plus three cos x dx. इसको इक्वेशन नंबर सेकंड शो करें। अब पी फोर प्रॉपर्टी जब भी आप यूज करते हैं तो आपको पता था कि इक्वेशन नंबर फर्स्ट और इक्वेशन नंबर सेकंड को क्या करते हैं, ऐड करते हैं। तो आप लिखेंगे यहां पर now from equation first plus equation second, तो i plus I is equal to zero to pi by two log four plus three sine x upon four plus three cos x dx minus limit zero to pi by two log four plus three sine x upon four plus three cos x. ये कंसेप्ट आएगा डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स। भाई दोनों को ऐड करेंगे तो ये तो नेगेटिव है तो नेगेटिव रहेगा। देखो सेम फंक्शन है दोनों, सेम फंक्शन हो तो कैंसिल हो जाएंगे, और कैंसिल होंगे तो इस साइड में क्या था हमारे पास, two I is equal to zero, then I is equal to zero. ये इसका सॉल्यूशन आ गया डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स। तो नोट कीजिए इसको, इसमें आपने पी फोर यूज किया, पी फोर यूज करके आपने इसको सोल्व किया है, तो इस टाइप से हम इसे सोल्व कर लेंगे। नोट कीजिए dear student and friends. Question number sixteen में गिवन है integration is equal to zero to pi log one plus cos x dx, ये गिवन है डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स। तो देखिए जहां से जीरो से लिमिट उसकी स्टार्ट होती है तो आप जानते हो dear student and friends concept हम कौन सा यूज करेंगे, पी फोर का ही। कौन सा यूज करेंगे, पी फोर। इसको इक्वेशन नंबर वन शो कर देना।
या आप यहां पर एक कंसेप्ट और यूज कर सकते हो, एक कंसेप्ट और यूज कर सकते हो आप यहां, ठीक है। तो आप देखिए, देखिए वन प्लस कोस एक्स का एक फॉर्मूला होता है ट्रिग्नोमेट्री में, one plus cos two theta की तरह। तो इसके पहले इस पे आप क्या यूज करोगे, two cos square x by two, two cos square x by two आपने यूज किया, तो वो कंसेप्ट भी आप यूज कर सकते हो। और आप इसको डायरेक्ट पी फोर भी यूज कर सकते हो, using P four. P four use करेंगे तो डियर स्टूडेंट क्या आएगा, limit zero to pi log one plus cos pi minus x, ये आएगा। क्लियर? अब ये कंसेप्ट आया तो dear student and friends, limit zero to pi log one, बताओ भाई क्या आएगा, कॉस 180 माइनस थीटा वाला कंसेप्ट पढ़ा है तो क्या आता है, कॉस 180 माइनस थीटा क्या आएगा डियर स्टूडेंट, तो ये आएगा minus one minus cos x dx. इसको इक्वेशन नंबर सेकंड शो कर देंगे। अब इक्वेशन नंबर सेकंड और फर्स्ट को अपन क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। Now from equation, now from equation, अब देखिए dear student, first plus equation second, equation first और सेकंड को आप ऐड करोगे तो क्या आएगा, I plus I is equal to zero to pi log one minus cos x dx, one plus cos x dx, फिर plus limit zero to pi log one minus cos x dx। ये कंसेप्ट आ गया भाई। अब ये कंसेप्ट आया तो आप क्या यूज करोगे यहां पर, देखो दोनों इंटीग्रेशन सेम दिए हुए हैं आपको, तो इनको एक जगह लिखोगे zero to pi log m plus log n वाला कंसेप्ट है, तो दोनों को आप एक जगह लिखोगे तो one plus cos x plus log one minus cos x dx, ये कंसेप्ट है। तो limit zero to pi log m plus log n, log m plus log n, क्या कंसेप्ट होगा भाई, log m into n होगा, one plus cos x into one minus cos x. यही कंसेप्ट आया डियर स्टूडेंट। और इस साइड क्या आया, टू आई, टू आई, तो two I is equal to क्या कंसेप्ट आएगा, जीरो टू पाई। देखो वन ए प्लस बी और ए माइनस बी का कंसेप्ट क्या होगा dear student, log one to the square minus cos square x dx. अब जैसे जैसे आप नेक्स्ट टर्म की तरफ बढ़ते जाओगे तो इसका सॉल्यूशन आप करते जाओ। Zero to pi log one minus cos square x dx. तो डियर स्टूडेंट आपका ये भी पड़ा हुआ है जीरो टू पाई लॉग क्या बनेगा भाई अंदर, one minus cos square theta, ये हो जाएगा sine square x dx. Clear है डियर स्टूडेंट, क्लियर। तो अब यहां पर आप देखिए dear student and friends, limit zero to pi, log में क्या, लॉग में x to the power n, m to the power n होता है, और मल्टीप्लाई में क्या आएगा, टू लॉग साइन एक्स और ये dx। क्लियर है भाई? अब सोचिए, आप दिमाग लगाओ इसमें क्या करेंगे आप, अब आइडिया लगाओ आप क्या करेंगे बताइए। देखो एक कंसेप्ट होता है, याद रखना, लिख लेना कि zero to pi by two limit हो, log sine x dx हो, चाहे zero to pi by two limit हो, log cos x dx हो, तो दोनों की value minus pi by two log two होगा। क्या होगी, minus pi by two log two होगा। ये कंसेप्ट आप ये याद रखना। तो बताइए डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स क्या आएगा हमारे पास, इसका जो सॉल्यूशन है वो बताना है। बताओ भाई क्या आएगा, बताइए इसका सॉल्यूशन क्या आएगा।
बताइए क्या आएगा इसका सॉल्यूशन, बोलो। इसका जो सॉल्यूशन है वो बताना आपको। हाँ भाई, भाई इसको, इसका एक सॉल्यूशन कर दें अपन। ये टू जीरो टू पाई है, तो अब बताओ इसका सॉल्यूशन क्या करें। हाँ डियर स्टूडेंट बोलो, माइनस पाई लॉग टू कैसे आया, तो रीजन बताओ, बोलो। क्योंकि यहां पर पाई बाई टू है, क्या गिवन है भाई, पाई बाई टू गिवन है आपके पास में, आपके पास गिवन है पाई बाई टू गिवन है, लेकिन वहां क्या होना चाहिए, अपर लिमिट में पाई बाई टू होना चाहिए, यहां पर पाई गिवन है। तो बताओ, एक लिमिट थी आपको लिखाई थी मैंने पी सिक्स, देखो पी सिक्स क्या है, पी सिक्स का जो लिमिट है उसमें देखिए क्या गिवन आपको, मतलब सारे के सारे बिल्कुल टुल्लू हो। देखिए इस साइड क्या चल रहा है डियर स्टूडेंट, हमारे पास टू आई चल रहा है ना, क्या चल रहा है टू आई, ये टू आई चल रहा है, इस टू से टू कैंसिल हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा भाई, इस टू से टू कैंसिल हो गया, तो I is equal to क्या आया, zero to pi log sine x dx, clear. अब इसको आपको पी सेवन यहां पी जो सिक्स था वो यूज करना है, क्या यूज करना है, using P six, using P six, P six आप यूज करोगे तो क्या आएगा dear student, two into zero to pi by two log sine x और डीएक्स, ये यूज करेंगे भाई। ये यूज किया तो इसका कंसेप्ट क्या आ रहा है, अभी लिखा था साइड में मैंने मेंशन किया था, तो इसका वैल्यू आएगा टू इंटू माइनस का pi by two log two, two से ये टू कैंसिल हो गया, इंटीग्रेशन क्या आ गया dear student, minus pi log two, ये इसका फाइनली सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। ये स्टूडेंट इसका सॉल्यूशन। तो आपको जब भी इस टाइप के क्वेश्चन करने हो।
ये लीजिए क्वेश्चन था हमारे पास। स्टार्टिंग में हमने P4 यूज किया, P4 यूज करने के बाद दोनों का प्लस किया, प्लस करने के बाद में आपने ट्रिग्नोमेट्रिक जो आइडेंटिटी थी वो यूज की, वो यूज करने के बाद में आपने क्या किया डियर स्टूडेंट एंड फ्रेंड्स, फिर आपने ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी यूज की तो टू साइन स्क्वायर एक्स आ गया। फिर आपने लॉग रूल अप्लाई किया, लॉग रूल अप्लाई करते ही जो पावर वाला टू था वो मल्टीप्लाई में आएगा, कॉन्स्टेंट इंटीग्रेशन में बाहर रहता है, दोनों साइड टू से टू कैंसिल हो गया। फिर आई zero to pi log sine x dx. फिर हमने यहां पर पी सिक्स यूज कर लिया, पी सिक्स यूज कर दिया, आपके पास रिजल्ट आ गया।